तो मैंने उनको पूछा कि आपके पास केवल कमुनिस्ट विचार को लेकर जो चल रहे थे वर्ग विग्रय की संगर्श के उपूरी बाते आपको पता है वो काल के पटल वर सब उसका आज क्या स्पिति आपको पता है जो समाजवादी थे उनकी स्थित्य समस्वादी प्रजाद नो करदम भाष्ट लोई जीने सतो destroy you थे actor सामाजवाद भी हमारी समस्यां का जवाब ने दे पाया ओब आज उनका release नहीं तिसरी वाद जो पुंजीवाद था जो विशेश रुप से कैपिटलिस्ट थिंकिंग यह उनकी बातों में भी पार्टिया थी विच्छादारा थी अमरिका की लिबरल मैं इसलिए आपको याद कर रहा हूं कि मैं जब 95-2000 में मंबई में मंत्री था और पब्लिक प्रावेट इन्वेस्टमेंट पर देश का पहला ब्योटी रोड बनाया अफ्लाइवर बनाया तो मुझे अक्सर एडिटरियल लिखते थे लोग कहते थे कि विदान मंदल में ंर्स्टमट चीजें जो हमारी एकोनोमिक पॉलिसी और पार्टी की विशीरता है कि हमारी जो तीनि इंपॉर्टन भॉर्णच सिंग्हिंग पॉलीचitas है उसमें पहली विखिस्टमmachen और राश्ट्रवाद के साथ राषटर का सर्वांगिन विकास राष्ट्र शर्वीए तो दूसरी बात जो थी वो गुड गवर्नेंस एंड डेवलपमेट कि हमें अगर परिवर्तन करना है, सोश्य एकोनोमिक ट्रास्फरमेशन करना है तो हमें बड़े प्रभाण पर गुड अगवर्नेंस एंड डेवलपमेंट का विचाय करना होगा और थर्ड तिंग जो हमारा उद्दीष्ठ था वो सबसे इंपोर्टन है और उद्दीष्ठ जो हमारा सामाजिक अर्थिक चिंतन था वो अंतेवदेगा था और पंडित दिन्द्याल उपाद्धेजी ने इस चिंतन में जो कहा कि समाज का जो आखरी वेक्ति है जो शोशी थे में पिलीद है जिसके पास रहने के लिए मकान नहीं है खाने के लिए रोटी नहीं है शेरेर कपड़ा करना है और जीज़े ने स्वेक्ति को रोटी कपड़ा और मकान मिलेगा उससी दिन हमारा कार्य पुरा होगा ऐसा हम समझेंगे अब मुझे यह लगता है कि जब उस व्यक्ति का कल्यान करना है तो कल्यान करना वो कैसा हो सकता है उसके अभी तक कि यह तीन इकमामिक अप्रोच जिसका मैंने रेफर्स दिया था अब आप जैसे लोग सरकार के पास जो फंड्स होते हैं उसकी मर्यादा होती है और इसलिए जो मॉडल हमको तयार करने चाहिए वह हमारी एकमामिक सोच में लिब्रल एकमामिक पॉलिसी यह रहनी चाहिए पर जो केंदर विल्दू होता है वो आखरी वेक्ति गाओ गरीब मजदूर और किसान उसकी प्रगत्य और विकास कैसे हो टेकनोलोजी का उपयोग करके कैसा हो और विशेश शुप से उसको किस प्रकार से ह हम जो आजकल जिसकी चर्चा होती है एपी हुमन इंडेक्स डोमेस्टिक हैपी हुमन इंडेक्स जिसका भूतान के प्रदानमंत्री जी ने यूनों में कहा था मुझे लगता हूँ बहुत बत्व पुर्णा है और उसके आधार पर इस गरीद्र नारायन को जिसको मोदी जी को सस्टेनेबल जीवन कैसे मिलें और उसकी दिशा सेम जाएं यह इसका विचार है और टेक्नलोजी और इस भाव का विचार होता है तो मेरा सबसे अच्छा अभूद आभी बहुत तनेल रोड के बारे में चर्चा होती है तो मुझे जब कोई पूछता है कि तुम्हारे तो एक करोर लोग साइकल रिक्षा चलाते थे और मैं अपने बचपन में जब रिक्षा में बैटा है मेरी बहुतस चार चार लोग बैटे थे और हमारे यह कारल्य के सामने कामने चणाब है लगाने हो फीचता था तो उसके पासीना निकलता भाछा देखते वए बड़ा आ तो 2014 में आने के बाद मैंने पहला काम किया कि मेकैनेश डिवन ई रिक्षा और लाया और मैंने निरने किये कि जो एक्जिस्टिंग मार्केट में जो एक्सलें चक्के है स्कूटर के इसको लगा के असेंबल कर सकता है तो मेरे उपर सब कंपनी वालों कोट केस जाली सुप्रिम कोट में केस गई तो मैंने उनको एक रिफरेंस दिया कि देखू गांदी जी ने कहा था कि गरीब के हिद के लिए जब काम करना होगा तो एक खादेवा नियम के बाजू जाकर भी करना होगा तो करना चाहिए और सुप्रिम कोट में केस जी थे और आ सब्सक्राइब करने जीवन रिक्षा चलता है अब उसमें इतना रिवुलेशन हुआ है कि आजकल वह बड़े-बड़े कंपनी अमेजन से लेकर सब इक आट पे अभी शीफ्ट हो गए और वह शोशन था एक प्रकार से मानविय शोशन जिसके लिए लुहिया जी कहते थे कि हम मैं कभी जिन्दगी भर ये रिक्षा में नहीं बैठूँगा जिन्दयाल उपाद्देजी ने कहा है कि जिस दिन ये रिक्षा सही में इसका विकल्प हो जाएगा वो देश का सुनरा दिन होगा और मैंने जब बिल पार्लमेंट में डाला था तो बुलायम सिंग यादो जी मैं नियम बनाए बदल दिये कि मैं ट्रांस्पोर्ट मंत रहे हैं तो मेला अभी रिक्षा चला रहिए अब देश में लाखों रिक्षा चला रही है दूसरी बात फिर मुझे दिव्यांग अभी मैंने अमारे शहर में 200 दिव्यांगों को फिर उसमें भी सरकार में कानुन तो बनती है तो दिव्यांगों को मना कर दिया लाइसन देने के लिए फिर मैंने बैठा और मैंने का इसका दुरुस्ति करूं कि जिसका पैर अच्छा है जो ब्रेक द और यह जो हैं कि इसको कम से कम आज हजार उप्रोच तो बिलता है इसको अच्छार रिफ्षा में जो पेटूल दे चलती है उससे इसका एक्वूनुमिक सेग्टम अच्छा है और चार चार लोग बिठा के चल रहा है हजार देदेर हजार रोच मिल है तो स्वावाय कुर्फ से एक गरीब के जीवन में रिवूलिशन हुआ तो जो हैपी हुमन इंडेक्स है और जो 75 साल की हमारी सबसे बड़ी विशेशता है और इसलिए जो पॉलिसी यही है कि पैसे की कोई कमी नहीं देश में और मेरे को तो कोई पूछ भी नहीं सकता क्योंकि मैं जब करोड़ों में बात करता हूं एक लाग दो लाग पांच लाग दिस तो बड़े पत्रकार बड़े कॉस्चस होते हैं तो मैंने देखो आप मेरे नौ साल के स्टेट्मेंट रेकॉर्ड कर लो रिसेट कर और मैंने कई अब बात नहीं हूए होगी तो आप ब्रेकिंग न्यूज लगाना अगर नहीं करना तो मैं नहीं कोगा तो मेरा अच्छा है कि मैं अभी कैपिटल मार्केट में बी ओटी हाइब अलग लग प्रोजेक्ट करते हैं तो मैं अभी हमारे इनवीट मॉडल में बॉंबई स्टॉ आपके एक्षेंज में हमारे मॉडल को लांच किया और लांच करने के बाद इस बार मैंने थोड़ा सा मेरे मन में आया कि अब धन्वाल लोगों के पैसे से रोड नहीं बढ़ाना फॉर इन इंवेस्पेंट में तुबार लोग प्रायटी पर रखो अब हम गरीबों के पैस में इंटेज जमा होगा आप में से बहुत से लोग रिटार लोग देख रहे मुझे तो जरूरी इस मॉडल में इन्वेस्ट करिए क्योंकि बैंक के डिपॉजिट में आपको साड़े पाच परसेंट मिलेगा यह एट पॉइंट जिरो परसेंट मतली और प्रीपल के लिए था और दस दिन के लिए था तो जब मैं मैं चला गोवा चला गया था परिवार के साथ कुछ कारेकर्म भी था तो पहले दिन साथ घंटे में हमारा इन्वीट बॉंट आईश्यू सेवन टाइम्स ओवर सब्सक्राइब विदिन सेवन तो डर गया हमारा फैनास्में पैसे आए जल्दी आओ मुंबई मुला इसे कैसे जल्दी आओ बोलिए बंद करना पड़ाइब पैसे वापस कैसे करेंगे दस दिन रहेगा तो कितने पैसे आएंगे मैं आता हूं मैं दूसरे सुबह उटके सब कारेकर करके मुंबई गया स्टॉक एक्शेंज गया वह बे प्रवादिय और कम्मुनिस्स सरकारे रहती तो जिंदगी भी यह नहीं होता क्योंकि उनकी सोच अलग प्रकार के थी मोधी सरकार की और अटल जी के नेतुरूत में हमारी सरकार की सबसे बड़ी परिवर्तन जो साथ साल की कॉंग्रेस की एकोनोमिक सोच थी और जो अटल ज सोसे मंत्री था तो मतुरा में 80 mlD श्रच गंदा पानी मतुरा में बहुत माप करिये मुझे मैं जब गया हूं तो गंदा की बहुत है तो मैंने उस समय सोचा कि मैं एक प्रोजेक्ट त्यार करूंगा तो प्रोजेक्ट हाइब्रिड एनुटी में तेहर किया तो वहां मतुर इंडियन ओस्टरी है तो मैंने उनको बुला कि आपको पानी कितना लगता कहां से ले यूपी एरिगेशन मिनिस्टरी से लेते हैं कितना पैसा थे विच अभीस करोड़ मैंने वहला मैं आपको पानी देता हूं पांच करोड़ शे करोड़ कम करके 20 करोड़ मैं वहां मैं टेंडर जी थी और उन्होंने वो प्रोजेक्ट पुरा गया और पुरा करने के बाद अब प्रोजेक्ट टमप्लिट हुआ है और उसमें 20 करोड साल के इंडियन ऑईल पानी खरिदती है वह जो स्वेज गंदा पानी अच्छा करके वह रिफाइनरी के लिए 20 करोड साल के देत मेरी पार्लमेंट और साथ साल से मैं अपने शहर का टौलेट का पानी बेच रहा हो और यह महाराष्ट्र सरकार का बिजली जनरेशन कंपनी खरिती है अब क्या होगा हमने टौलेट का पानी बेचकर कितना पैसा मिलता होगा कि हमारी कार्पोरेशन को हर साल 300 करोड रुपे साल के मिल रहे हैं अब मेरे मन में है कि वह टाइलेट के पानी से हड्रोजन तैयर करना और जो ऑर्गैनिक वे सेग्रिगेट हुए उससे हड्रोजन तैयर करके उससे हम हम एनर्जी को आयात करने वाले नहीं हम एनर्जी को निर्यात करने वाला देश बनें तो टेकनालाजी और एकोनोमिक सोच का जो सही अच्छा एक आपका कॉंबिनेशन है ये 75 साल में हमारी गवर्नस एड्मिस्ट्रेशन और विशेश शुप से जो मैं अकसर एक बात कहता हू कि yn प्रेटर जो होते हैं इंडस्टी ट्राइड बिजनेस इंके पर दिगृणा थी को अलग अलग लोगों की विचार हो सकते हैं और मैं अकसर यह मानता हो कि वे'll creator is not only a wealth creator is employment creator और देश की सबसे बड़ी समस्य अगर कोई है तो रोजगार निर्मान करना और रोजगार निर्मान किये बिना पर capita income और ग्रोथ नहीं होगी और रोजगार निर्मान करना है तो इंडस्ट्री टेड और बिजनेस के सिवा होगी नहीं सरकार की मर्यादा कितने लोग पुलिस में लेंगे कितने लोग इनुश्ट्री में जाएंगे आखिर पॉपुलेशन बहुत बढ़ी है सवासो कर लोगे अब इनकी इनकी रोज़ी रोटी कहां से मिलेगी तो स्वावाई कुर्प से आज हमें ज ट्रांस्पोर्टेंट कम्मुनिकेशन इंफ्रोस्ट्ट्ट्चर डेवलप होगा तो यह देश में यह हो सकता है और इसलिए आज सबसे महत्वपुर्णा है कि इंफ्रोस्ट्ट्चर डेवलपमेंट करके हम इंडस्ट्री टेड बिजनेस को बढ़ाएं इंपोर्ट को कम कर एक्सपोर्ट को बढ़ा है तो देश में हम जो फाइव ट्रिलियन डॉलर की एकोनोमी प्रदान मंत्री बोलते हैं आत्मंदीर बर भारत की बात करते हैं वह सपना पूरा होगा एक शोटा सा उधरन आपको देता हूँ मैं अटो मैं मेरे पास ही ट्रांस्पोर्ट में हैं य यह अटो माइल इंडस्ट्री का फिलाल ठर्मोर्ट सेवन फाइंट फाइव लाग करोज है इस इंडस्ट्री ने अब तक देश में साड़े चार करोड जॉप क्रियेट किया है और देश में राज्य सरकार और भारत सरकार को सबसे ज्यादा जीस्टी देने वाली यह इंड मैनिफेक्चिरिंग हाप बनना है और यह बात कहीं तो लोग बोल रहते कैसे होगा अभी दो मेने के पहले पहले नंबर पर चाइना दूसरे नंबर पर युए से तिसरे नंबर पर जापान और चोटे नंबर पर इंडिया था अब क्या हो गया जापान को हमने पीछे डाल हो गया और हमारा तिसरो नंबर हो गया और मैं आपको पक्ता बताता हूं मैं कॉंफिडेंट हूं कि पास साल के अंदर वर्ल्ड एट वेल मैनिफेक्चिरिंग में इंडिया नंबर एक पर होगा है मैं अभी पूरे में चाकण में इलेक्ट्रिक मर्सीडिस का लांचिंग किया तो जर्मन से वहां के है वहाँ के मर्सिडिस के चेर्मन आये थे तो मैं उसे बात कर रहा था तो उन्हें रहा है कि हम केबल इलेक्ट्रिक की गाड़िया बनाएं गए है और उन्हें मुझे कहा कि हमारी गाड़ियों का कौस्टिंग हिंदुस्तान में वर्ड में सबसे ज्यादा यंग टैलेंटेड होगा यह जो इसके विशेश रूप से सर्कूलेशन एकोनामी की बाद जो वित्तमंत्री जी ने की है तो उसके आधार पूर हमारे देश में हम आटोमेल कंपोनन की कॉस्ट 30% कम होगी और नैचेरली इसके बाद आजे ही टोएटो हो हमारी सुजुकी हो सबकी यहां से एक्सपोर्ट बढ़ा है 50% एक्सपोर्ट है हमारा यह बजाज टीवेस और हीरो टूविलर वाले इनका 50% एक्सपोर्ट होता है और 400 स्टार्टेफ चालू हुए जो इलेक्रिक स्कूटर बना रहे हैं कोई कोई फरिदाबाद में कोई लखनों में और सब अच्छे चल रहे हैं कि टेक्नोलोजी के साथ और लिब्रल एकोनोमिक एप्रोच के साथ इतना अपना डिवलप्मेंट हो रही है जिससे इंप्लॉइमेंट और ज्यादा रोजगा तैयर हो रहा है और वही हमारी सबसे बातों के हजार पर निश्चित रुप से बहुत बड़ी क्रेडिबिलिटी है कि इंडिया इस दो फास्टेस्ट क्रूइंग एकोनोमी इन दबॉइट और यही है कि एकोनोमिक ग्रोथ यह सबसे इंपॉर्टन अब इसमें प्रॉब्लेम यह है कि हमारे ग्रोथ में एग्रि करीब 52 से 54 परसेंट सर्विस सेक्टर से है तो हमारी सबसे बड़ी समस्या है कि हम अग्रिकल्चर की ग्रोथ को कैसे बढ़ा है और इसलिए 200 एस्परेंट डिस्टिक्ट है जो हमारे प्रदानमंत्री जी के नेतुरुत में निकाले गए हैं और 500 ब्लॉक्स हैं जो सोशली ए और इनको संब्रुद्ध बनाना संपन बनाना यहां खेती को संब्रुद्ध संपन बनाना यह सबसे बड़ी टास्क है और मैं लगातर 2004 से मैं ही स्विशे पर लगातर काम कर रहा हूं अब मुझे कॉंपिडेंस आया है हमारे अधरने नीतियोके बेटे यह में बहुत अच्छा गामी अब मुझे यह बात पहले क्या है कि कोई भी आउटोंबोक्स बेचना बहुत कटीन होता है और सरकार को तो बहुत कटीन होता है क्यों कि हर आत्मी आइसी ही चलता है वह इधर उद़र म पॉक्स चीजों को बताने में कठी नहीं होती है पर अब धीरे धीरे यह हुआ है कि डाइवर्सिफिकेशन ऑप अग्रिकल्चर टूर्स एनर्जी एंड पावर सेक्टर यह सक्सेस्टोरी बन गई अब देश में अब बिहार में भी फैक्ट्रिक फुल रही है इतनौल की इसे अड़ करते है पॉलिक्स को यह पूरा पस्चिमी उत्तर पदेश पुर्वी उत्तर पदेश उदर पूरा हमारा महारास्टर का वेस्टर महारास्टर मरात्वडा उदर करनाटक पूरा मैं भी बेलगाव में था चुनाओं में 100 परसेंट शुगर के एक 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 पूरा उपर से में हेलिकाप्टर देखता था कोई दूसरा क्रॉप भी नहीं दिखता और शुगर में सर्प्लस हैं हमारे देश में हम 380 लाग टन शुगर तयार करते हैं हमारी रिकॉर्मेंट 280 लाग टन है और हर साल 80 लाग टन वह बढ़ेगा तो हमारे पास अगर ऐसी बढ़ती शुगर रेगे और ब्राजिल में शुगर का रेट 22 रुपे के लो और हमारे 32 रुपे के लो और हमारे पॉलिटिकल कॉम्पेटिशन के कारण उत्तर प्रदेश में हर सरकार आती है लेना देना कुछ ने पईसे इनको देना ने कुछ ने रेट बढ़ा देते हैं अब होई इतना एकोनोमिक्स हो गया फैट्री बन पड़ी हो क्योंकि सव रुपे का रो मट्रील खरेदी करके 99 रुपीस का फिनिश प्रोड़क्त बेच कोई प्रॉपिट में आ नहीं सकता इथेनौल ने बचा है और आज इथेनौल के एकोनोमी बनी जिसके कारण पूरे फॉर्मर् अब हमने इतनौल के साथ फ्लेक्स इंजिन ला रहे ऑगस्ट में वह ऐसा है कि ट्वेटो के केमरी करका मॉडल तो वह उसमें जो था वह पेट्रूल पर चलती थी 40 टक्के बीजली तयार करती थी अब जो ट्वेटो सुजूकी और सक के मॉडल आ रहे हमारी हीरो मजाज और टीवेस की स्कूटर रॉटरिक्षा भी आ गई है क्यों इतनौल के पंप शुडू करने है वह ऐसा है कि इतनौल का बाव साथ रूपे लिटर है और इतनौल पर हंड़र परसेंट अब यह चलेंगी पेट्रूल पर नहीं तो उसमें क्या होगा कि 60 परसेंट इतनौल पर और वह 40 परसेंट बीजली तहार करेगी तो सिंपल लैंग्वेज में आपको यह समझा दू कि 15 रूपे लिटर पेट्रूल के भाव से आपको पेट्रूल मिलेगा उतना एवरेज जो मिल रहा आपको उसका भाव 15 रूपे लिटर पेट्रूल होगा यहने आप समझ लेजे कितन का रप्रूजेंट के बीस बसेस को 20 परसेंट मिठेनॉल एड़ करके चलाएं और हमारे कोल लो क्वालिटी का कोल एविलेबल है और आपको मुझा पाइलट प्रूजेक्स सेक्सेस पूल हो गया मिठेनॉल का वह 25 रूपे और स्वाइक रूप से डीजल का 110 रूपे आप द में डालेंगे तो हमारा गैस सिलेंडर सवा सुदेट सुरूपे सस्ता होगा तो आज मिठेनॉल की अशोक लेलेंड की ट्रक लॉंच होगी अब मैं आसाम की सरकार के पीछे लगा हूं कि आसाम पेट्रूलियूम सव टन मिठेनॉल रोज बनाता है और मुंबे में खतम हो गया बन पड़ी तो कैसा होगा यह होगा इतने लोग सवाल पुछ्टे थे अब कोई नहीं पुछता अभी आज यह मेरे याद टाटा के मैं उनके साथ बैटकर एक नया प्लान कर रहो टास्पोर्ट का तो ऐसी चर्चा कर रहा था वो ले वेटिंग लिस्ट है अब और और आपकी घर में अगर चार्जिंग करना शुरू कर दिया तो चार रुपए आएगा तो कितना सेविंग का मीडिल क्लास का कार और स्कूटर घर के गर आपको चार्ज हो जाएगी बसे सारे पास साल के अंदर देश में आपको डिजल बस दिखेंगी नहीं सब बसे से कि आएगी और इससे पूलुशन भी कम होगा और इसलिए मैं आपसे यही कहना चाहता हूं कि इसमें हमने लिबरल एकोनॉमी में पब्लिक प्राइवेट इन्वेस्मेंट को इन्वाल किया है हाइवे में इन्वाल किया हाइवे के बारे में तो मुझे ज्यादा कुछ बूलने के जूरत है कि आपको अन्भोग होगा देश के कहीं भी जाएए अभी केवल दिल्ली में हम 25,000 करोड के काम कर रह पाइसेट हजार 212 क्रोड को और इसमें इतने बड़े-बड़े प्रोएक्स है कि आज दिल्ली से डेरा डून मुझे लगता आट नो गंटे लगते थे डिसम्बर के बाद दो गंटे में हवाई जाज बंद हो जाएंगे डेरा नुटे में दिल्ली से अमरूस सर चार गंट में दिल्ली से कट्वर हैं चर्णागर आठ गंटे में ईतनीक लेशां चैन्टल ज्याएपार श्रीन धमनेले से में उनमसी जायफित 1-10 मिनिट में तो टाम चेंज हो गया एके इस गरी ग्रीन और ओलन में जल्क लक्रन में कश्मीर से गण्या कोकर थे और बहुत अच्छी बात हो रही कि मनाली आप लोग गए हैं सब्सक्राइब तो मनाली में रुतांग पास जाने के लिए साड़े तिन घंटा लगता था अब अटल टनेल बनीए आठ मिनिट में बाहर साड़े तिन घंटा का और आठ मिनिट में वहां से आने के बाद हम छे टनेल बना रहे हैं बियारो और हम मिलकर हम आएंगे लद्दा के लिए में फिर आशिया की सबसे बड़ी टनेल जोजीला के अंदर बना रहे हैं माइनस ट्वेंटी फूर माइनस ट्वेंटी सिफ डिगरी पर काम कर रहे हैं और आपको ताजव होगा ही हमारी सरकर की विशेश्ट चार बार हमने टेंडर निकाला और पाच्वे बार उसको कैसल किया और ऩो बाराए जर करोड इस्टेवेट कोस्ट निकाली और एक साल अंपर करके और बैठें टेकनलोजी में सब बातों में काफी रिसर्च करके काम किया नई पॉलिसी बनाई और हमने इस काम में अभी 65-70 परसेंट काम पूरा हुआ जोजीला टनल में हमने पाच चजार क्रोड बचा है और आज वो जोजीला के बाद जेड़मोर बंगे जेड़मोर को स्रीनगर आएंगे स्रीनगर से हम 18 टनल बना रहें चवदा बनगे और वहां से फिर कट्रा रोड पर आकर डिरेक्ट दिल्ली आएंगे और दिल्ली से दिल्ली मुंबे आएंगे अब यह एक तो दिल्ली में बहुत कम जानता हूं दिल्ली का मुझे भी पता ने कि यह काम इतना अच्छा था एक क रोड हमने बना लिया वह डिडिय का था एक एंपी मेंने पीशे लगते थे मुझे हमारा काम नहीं यह नहीं है खुब पीशे पड़ा एक दिन मैं कहां कह दिया वह गले में लटा किया इलजी साब भी उस समय है वह आप यह करा दो तो रोड हमने बनाया अब लगबग 2-3 म इनागरेट करेंगे तो दो घंटे लगते हैं वहां से एरपोट आने के लिए 15 मिनिट में हो गया और वहां से यह शीव मूर्ति के पास आकर एक वहां शादिया होती है मैं जानता नहीं उत्माव का एक दिन इतने फसा मैं मैंने कसम कहाई कि कि किसकी भी शादियों इसके ब और टरनेल हमने ऐसी बनाई को खोट के फिर कॉंक्रेट लगा अभी पूरी हो गया आपका भी देख सकती जाए और डायरेक्ट जाएगी टी-3 और एक जाएगी वसंत वियां तो बीच वाला जो ट्राफिक एर इदर द्वारका एक्सप्रेस हाइवे यह इतना अच्छा रो तो मैं बहुत पचीस से दो तीन सब करोड़ का होगा हमाला मैं कर दो अब आप दिवान करो मैं कर दो मैं घोशना कर दी मापस है तो पता जला यह 10,000 करोड़ का और ओभी दिल्ली और खरियाना सरकार के बीच में काफी विवाद और जगड़े वह पूरा हो गया और वहां स इस रोड को इस हाइवे में कनवर्ड कर रहा है तो मैरे जो कंसेप्ट है जो आज एक रिपोर्ट मुझे मिल गया कंसेप्ट यह कि पेरिफिरियल जो रोड शुरू होता है वहां से इलेक्रिक केबल होगी और उसमें दो या तीन बसे जोड़कर ट्रॉली बस वो इलेक्रिक जाएंगे सामने लैप्टॉप होगा और मैंने वहला टिकीट डिजल बस से पचिस टक्के सस्ता होगा और दिल्ली से जैपूर दाइगंटे में होगा और फिर मैंने उनको कहा कि आप मुझे दूसरा चाहिए कि यह तीन बसेश को तीन ट्रॉक में कर दो 20 टन के तो इलेक्र बन जाएगा और सबसे इंपॉर्टेंट सी जो थी देश के ट्रेट बिजनेस इंडस्टी और एक्सपोर्ट क्रियावश्य है हमारी लॉजिस्टिक कॉस्ट 14 से 16 परसेंट है चाइना की लॉजिस्टिक कॉस्ट 8 परसेंट है और विशेश रूप से हमारी अमरिका और यूर सब इंपॉर्ट कर रहे हैं प्लास्टिक, सब इंपॉर्ट होता बड़े प्रमाप तो इंपॉर्ट को कम करना और एक्स्पोर्ट को बढ़ाना ये कम होगा जब लॉजिस्टिक कॉम हमने सिंगल डिजिट में लाने की कोशिश कर रहे हैं और इसलिए पहले बाद तो रोड तो अच्छे बन गए और electric अगर fuel होगी और उसके साथ अगर CNG, LNG और hydrogen आएगी तो मुझे लगता है कि इससे हम ये cost को कम कर पाएंगे और निश्चित रूप से आने वाले समय में ये single digit ने 9% पे आएंगी तो हमारा export तेड़ गुना होगा क्योंकि हम cost competitive बनेंगे और export बढ़ेगा तो हम अच्छी बड़ी strong economy बनेंगे तो मेरा अपसे यही सुझाव है कि अच्छा infrastructure water power transport and communication कि बहुत जरूर है कि मुझे मैं अभी तो नहीं उपर में मंत्री था तो मेरा एक सपना था कि पानी पत सोनी पत से waterway शुरू करें और यहां से हमने एक MPBS sea plane लाया था तो sea plane का मतलब ऐसा था कि वह पानी पे भी उतरता था एर स्टिप भी उतरता था मैं खुद उस plane में बैठकर मुंबई के समुद्रे में उत्राओं बाद में वह प्लेन हमारे सरदार प्रतिल समारक जो है साधार सरोर के वहां भी ट्राइल हुई कुछ दिन चला तो वह MPBS sea plane गंगा में चलाने की बात थी अब हमने पूरा वारणसी से हल्दिया बनाया तीन मिटर का ड्राफ्ट हल दिया से बंगाल की खाड़ी बर्मपुत्रा में पूरा तीन मिटर का ड्रेजिंग करा दिया बाराक में करा दिया तो मुझे सुष्माजी तब थी तो पंगलादेश की प्रधान मंत्री तो उनने का कि आप वर्ल बैंक का प्रोजेक्ट है और आ आप बोल दो मैं पूरा बगलादेश में बुझ गया और पूरा मुंगली पोर्ट ट्रेजिंग कर दिया तो ब्रह्मपुत्रा का वाटरवेस पुरा हो गया अब यह वाटरवेस में ऐसा है कि 10 रुपए अगर रोड की कॉस्ट है छे रुपए रेलवे किया है तो एक वशकता है तो हमारे देश की एकॉनोमी को सबसे पहले हमको एक्सपोर्ट को बढ़ाना होगा और एक्सपोर्ट को बढ़ाने में स्वावाई कुर्प से अब डारेक्टर नाम लेना उचित नहीं होगा पर एक बात जरू है कि जो लोग कुछ देशों से डील कर रहे थे कि हम हमारे कॉस बराबर करें, लोजिस्टिक कॉस कम करें, हमारे पोर्ट हमने अच्छे डेवलप किये हैं और उसके आदा मेह जब था तो हमारे पोर्ट को हमको 6-0 क्रोड प्रॉपिट हुआ बहुत अच्छे पोर्ट है और इसलिए आने वाले समय में मुझे लगता है कि ह हम एक्सपोर्ट बढ़ाने में अगर काम्याब होंगे तो हम आत्मनिरभर भारत भी बनेंगे और वर्ल्ड की नंबर एक की एकोनोमी बनेंगे जो आज फास्टेस कुरूइंग एकोनोमी करके हमारे बारे में कहा जाता है जो वर्ल्ड में हम पाच्वे नंबर पर है अब उसम इसलिए जो मैंने आपको बताया कि अग्रिकल्चर सेक्टर यह हमारे लिए सबसे अग्रिकल्चर रूरल एंग ट्राइब उसके साथ हमने अद्देन किया कि इसको एकोनोमी को बढ़ाना है तो हमने टूरिजम को बढ़ाना चाहिए जो प्रदान नंत्री भी बार बार कहते कि टूरिजम कैसे बढ़ा है तो टूरिजम में प्राबलम क्या है रोड़े अच्छे नहीं अभी हमने बावी सजार करोड का बुद्ध सरकिट जहां बगवान गौतम बुद्ध का जनम हुआ जहां उनको ग्यान पराप्त हुआ जहां वो रहे जहां उनका दियावसन हुआ अब पूरे इंडोनेशिया मलेशिया चाइना साउथ इस्टेशिया कॉपी टूरिस्ट वारणसी भी आते हैं और देश में आने लगे और बुद्ध सरकिट में गुमने लगे फिर हमने बदिरनाथ केदारनाथ गंगोतरी यहुनतरी बारह अजार करोड का बना है पहले छे दुगना हो गया इसका मतलब जब नया हाइवे बनेगा दिली से दो गंटे में आजकल लोग मुझे दिली के आरे लगे थोड़ी बताओ ना कहा है वाला क्यों मैंने सुना कि डेरा दून से मसूरू में एक टनल बना रहा है वह कहां से जा रही तुम क्यों इतना पूछ रह दो गंटे में मसूरी में रहेंगे और दो गंटे आंगे तो लोग बोलेंगे थंडी आवा खाओ वाज हो इधर दो गंटे में आजाओ वैसे दिली में इधर सी उधर जाने के लिए तो वो करेंगे तो आज स्वाबावी कृप से टूरिस्ट डबल हो गए तो 49% expenditure जो टूर क्रेट करने के लिए होता है तो पहली बात तो है कि हमने यह महराष्ट में पालखी मारगे बनाए 12 अजयर करोड़ा पंडरपुर से देव आलन थे और जितने रिलिजियस शद्दा स्थान थे मैंने उसके पूरे नाम निकाले जैन बोद्ध हमारे गुरुद्वारा मस्जी सबके अब शायद आप लोग धुन लो कि कौनसा रही है कि इसको अच्छा रूड नहीं है और हम पूरे रोड बना दिया अभी मैं एक कोशिश कर रहा हूं वो काम अगले अपिरिल तक होगा ऐसा लगता है पर बहुत कट नहीं है कि पितोरा गड़ से मानस सरौर जाए 85 पर सब्सक्राइब करके हिलिकाप्टर में इसके पार्ट डालके उसको दिलवा कर बेजा कुछ काम हुआ है आखरी स्टेज का काम है तो आपको नेपाल और चायना जाने के जुरत नहीं बढ़े हिंदुस्तान से ही पितोरा गड़ से हम डारिक आखरी के साथाट किलोबिटर के नामे रोड वहां है और वहां से डारिक मानश सरूर जा सकेंगे और हिंदुस्तान के सब लोग मानश सरूर जाना चाहते हैं तो एक मर्ग खल जाएगा बद्रिनाथ केदारनाथ जम्रोफिल भी बना रहें केदारनाथ में और रोड़ भी बना रहें आल सीजन रोड़ अभी छे मैने आतरा होती है इसके बाद एक साल होगी अब थोड़ी बहुत अर्चने आती है इकोलाजी इनवार्मेंट और एकोलाजी इनवार्मेंट को प्रोटेक करना चाहते हैं था हम अभी आपको बताता हूँ हमने अभी तक 68 हजार अभी पेड ट्रांस्पलेंट किये अभी पंद्रह दिन पहले एक दक्षिंग के फिल्म एक्टर है बिलन सेयाजी शिंदेगर के प प्रणड के पेड़ थे उसको हमने प्लैंटेशन सक्सेस्पूली किया यह द्वारका एक्सप्रेस है वे बारा अज़र की का ट्रास्प्रेंटेशन किया और तीन करोड सत्या सी लाग तीन मिटर के पेड़ लगा है अब हमने बांबू का क्रेश बैरियर कर दिया पहली बार व मौंटेन काली चला गया क्योंकि दिल्ली के रिंग रोड में यूएर टू में हमने तीस लाग टन कचरा रोड में डाल दिया मैं दिल्ली मेरेट के समय डालना चाहता था बहुत कोशिश करता रहा तो किसने सैग्रें उसी विवान में आखिर रोड हो गया पुरा तो आब हम लोग अम्दाबाद डोलरों हाइवे में तीस लाग टन कचरा रोड में डाल दिया तो सच्छ वारत अभियान में हमने कचर में वहलू क्रियेट कर दी वेस्ट वेल्थ में दो फिलोसोफिकी अक्सर चर्चा करता हूँ इनोवेशन एंटर्पिनर्शिप साइंस अपरोप्रेट विजन आप लीडर्शिप इस डिपेंग अपन अपरोप्रेट टेक्नोलोजी एट यू कन वेस्ट इंट वेल्थ तो अभी हम सेवन पर्सेंट प्लास्टिक दंबर में डाल रहे हैं रबर के वेस्ट टायर इंपोर्ट करने के अमतिने थी मैने इन्वार्मि सब्सक्राइब कर दी तो इसके कारखा ने खुल गए तो आज हमारी कॉस्ट भी बच गई अभी इसके साथ हमने अभी नया आया है कि हमारी जो डेराडून का इंस्टिटूट है वह और सेंट्रल रिसेर्च वोड और गरेशन ने यह बिटुमिन से यह राइस ट्रॉप से इसे बिटुमिन बनाए पर इसे बिग प्राब्लेम फोर डेली अब पानीपत में अच्छा प्रोजेक्ट शुरुआ जो मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट था जो इंडियन ओयल ने शुरू किया कि एक लाख लीटर इथेनॉल पर दे और देर सो टन बायो बिटुमिन आप उन्हो वह बनाएंगे और वर्ल में जितने बाहर के विवान आएंगे उनको यहां से देंगे तो अभी परली से बायो एविएशन फिवेल बन रही है अब उसमें उन्होंने जो बायो बिटुमिन का मुझे दिया वह अप्रूव हो गया टेक्नोलोजी मेरी कलपना है कि बायो मास बायो टेक्नोलजी इंक्रिज दप्रूट्टिविटी और बायो मास और यह परली कॉटन श्रौ विश्रौ राइस ट्रौ बगास इससे हम बायो सी एंगी और बायो एलेंगी के भी प्लांट आ रहें एक सो पैटीस प्लांट आरें और अठ्थाविश चालू हो गए जो सी इंगी और एलेंजी बनाएंगे और उसके साथ यह हम बायो बिटुमिन बनाएंगे हमारे देश को 80 लाग टन बिटुमिन लगता है उसमें से 50 लाग टन इंडियन और तीस लाग टन हम इंपोर्ट करते हैं तो हमारा इंपोर्ट करने के बजाए यह किसानों को हम 25 लाग का यूनिट देखे जितना बनेगा उतना हम खरीद लेंगे हमारी रिक्वार्मेंट है तो नैचरली किसान उससे संपन्न और संब्रुद्ध होंगे तो टेक्नलोजी का उपयोग करके एक्रिकुल्चर को कैसे अच्छा करना तूरिजम का उपयोग करके नई मैंसे करेट करना और क। sind smart villages smart cities yeah I say smart villages कैसी त्हारत करना industrial cluster's बनाख रोडब्ण चे बनाकर डेविलप्मेंट कैसी लाना मैं बहुत बार एक बात के जिक्र करता हूं American President जौन एक केनड़ी जी की बात को रहते रहता हूं कि उन्होंने कह दा कि American Roads are not good because America is rich but America is rich because American Roads are good prosperity road से आती है और और यब जे आप अरुना चल मेगाले त्रिपोरा जाईए इतने रोड बन रहे आप कहीं भी जाईए किसे को पूछे बता का ने अच्छे रोड बन रहे एरपोड बन रहे रेलवे बन रही जिसके कारण बड़े प्रमान पर टूरिजम बन रहा है लोगों को सुविधा प्रा रहे हम लोग 670 रोड सेड इमिनिटी बना रहे जिसमें डायरेक्ट 170 का काम शुरू है इसमें हेलिकाप्टर उतर सकता है द्रोन उतर सकता है यह सोचा है कि दिल्ली एरपोड पर उतरेंगे फिर द्रोन टेक्सी होगी चार लोग सामाल लेकि उसमें बैठेंगे उड़ेंग तो फ्यूचिरिस्टिक टेक्नालाजी जो है जो सस्टेबल डेवलप्मेंट के लिए उपयोगी होगी उसका उपयोग करके पब्लिक प्राइवेट इन्विस्मेंट को और इंटर्पिनर्शिप को इंकरेज करते हुए हम एकोनोमी क्रोथ और डेवलप्मेंट को कैसे एक्स करता हूं तो मुझे यही लगता है कि अब इस प्रकार से गती बढ़ेगी और गती बढ़ने के बाद इसके कारण एक दुसरे से एक चीज चुड़ी भी है और अग्रिकल्चर रूरल ट्राइबल इसमें भी हमने जो कोशिश की है कि वहां मेडिकल कॉलेज शाड़े छे सो बन रहे हैं आयटी आयम बन रहे हैं एंजिनिंग कॉलेज की संख्या बढ़ रही है स्कील डेवलप्मेंट को स्पेशली विशेश रुप से काफी प्रोश्थान दिया गया है तो यह जो एक पॉलिसी दुसरे पॉलिसी को मदद करती है उसी के कारण एकॉनामी निश्चित से जो हमने जिस प्रकार से काम किया आज वर्ल में हमारा फॉर्मसिटिकल एक्सपोर्ट बहुत बढ़ा है तो मुझे लगता है कि कुछ कमिया है जैसे अभी विशेश रुप से सेमी कंड़क्टर के प्रॉब्लम है हमारी वाशिंग मशीन से लेकर तो हवाई जाज तक कार स स्कूटर सब जगह से मिकंड़क्टर के प्रॉब्लम है तो इंटेल के चेर्मन आए थे यह अमेरिकन हो तो मैं और हमारे आइटी मंतरी और उनके साथ मिटिंग हुई और जब मैंने उनको एटो में सेक्टर का बता है तो इतना डिवलोप्मेंट पोटेंशिल है इंडिया ह है देस्टिनी तो आप काकर सिटी बढ़ा हो तो आज वह भी बढ़ा रहे हैं और हमने भी स्पेशल पॉलिजी तैयर की है तो मुझे लगता है कि यह जो 75 साल का हमारा इकियास है इसमें किसने क्या किया और क्या नहीं किया इसमें टिका टिपने करने में विवाद करने में क को अंतियों । दे के साथ है और उसके साथ बोतान के प्रधान मंत में हैं विएपी हुमन इंडेक्स बामेस्टिक हैपी हुमन इंडेक्स के साथ जोड़कर जो हम्हीं कज़ें सर्वें पर सुकेनत संथ हो हमारी बात है वह और इसलिए we need to identify sector wise कि इनके domestic happy women index क्या क्या हो सकते किसान क्या हो सकते सरकारी कर्मचारी के लिए क्या हो क्ता है हमारे युबाओं की क्या हो सकता है तो प्यवल ekonomie को अच्छा करने से नहीं होगा मैंने हमारे घर पर विए G20 के लिए मैं प्लाक में रहता हूं तो मैंने एक फॉंटेन बना तो मुझे कलपना नहीं थी कि वह एक फॉंटेन में फुटाला में बना जो वर्ल्ड का नंबर एक का बना वह फॉंटेन बहुत ही सुन्दर आप जरूर आईए उसकी कॉमेंटरी अभिताफ बच्चन की बना पाटेकर की है संगीत यार रहमान का है अभी वीडियो उसका है और उसके जो फॉंटेन उसका आर्किटेक्ट फ्रांस का है और पांच ऑसकर विनर उसमें है और एक रियोती करके कंदर तामिल के अभिनेत उसको मैंने हमने काम दिया था दुनिया की एक्सपोर्ट को ल एक बड़ा रिवॉल्विंग ठेट है रेस्टारेंट है चार मल्टिप्लेक्स है उसके बाजू में गार्डन है मुझे थोड़ी पैसे नहीं हमेरे नौसों कमल की जाती खर्टागी हमारी नरसरी खोली मैं मैंने अपने में फंट से पैसे दिये और साड़े 5,000 गुलाब ल तो लोग मुझे लगे तो मुझे बोले यहां फॉंटेन बनाओ तो एक छोटा सा फॉंटन है पचीस तीस चालीस लाग रुपे खर्चा लिया कॉर्णर पर है और वो जिरात को हजारों लोग आते सेल्पी निकालते हैं मैंने इमेजिने नहीं किया था कि इतने बड़े प् फिर ध्यान में मेरे आया कि इनको शाम को कही जाने के लिए अच्छी जगह चाहिए अच्छे क्वालिटी का सस्ता फूर चाहिए वो मजबूर से रास्ते बेखा रहे हैं तो छोटा छोटा यह जो डोमेस्टिक हैपी हुमन इंडेक्स फ्रम एग्रिकल्चर टू रूरल गा मजदूर किसान सब का लेकर त्यार करके हम सब को सुखांक कैसा बढ़ाएं और हम एकोनोमी की क्रोथ को कैसे बढ़ाएं इसका लगबक यह अटेल जी के समय शुरुआत हुई मोदी जी के नेतुरुत में नई सोच की शुरुआत हुई उसके प्रेडाम मिलना शुरू आने वाला समय गवरोशारी है मुझे कभी लगता है कि विवेकानन जी दिर्ष्टा थे उनने जो अमरिका में कहा था कि 18 सदी जो थी वह मुगल सिल्तिनत की थी वन्निस्वी सदी जो थी अंग्रेजों की थी सब जगे यूनियन जागता बीस्वी सदी जो थी अमेरिका एक सुपर एकोनोमिक पावर करके सभी दुष्टे दुनिया के सामने आई पर अब मुझे विश्वास लगने लगा है 75 साल पुर्योंने के बाद कि 21 सदी जो है वो अलावा हमारे पास और एक चीज बहुत बड़ी है वह है इतिहास संस्कृति और विरासत मुल्या दिश्टी जीवन पद्दती परिवार पद्दती योगवी गिदान आयुर्वेज जैसी अनेक बाते यह एडिशनल है और इदर भौतिक प्रगति के साथ अध्यात्मिक वे मन में यही सपना है इस अमुरुत काल से यह सपने का उड़ान शुरू हुआ है आगे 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 देखो क्या होता है ऐसा मुझे लगता है अभी तक हुआ यह तो ट्रेलर है सही फिल्म शुरू होना बाकी है बहुत सी बाते आगे होगी मैंने कुछ रोड का ज्यादा पता जाए में आप जाजा जाओगे आप तो रूड देखोगे तो आपको पता चालेगा बहुत बहुत धन्यवाद नमस्तर था Thank you so much sir for sharing the secrets of remarkable achievements this country has witnessed under your able leadership it's a lesson of life for all of us especially for those who are in public sphere thanks for your patient listening ladies and gentlemen it is my pleasure to invite chairman of ISSR Padmashree Dr. JK Bajaj to give his concluding remarks Dr. Bajaj please इतने अच्छे भाशन के बाद मुझे क्या कहना है मुझे सब्सक्राइब मुझे